हमें ये पूछना है आपसे कि जो इवोल्यूशन का थ्योरी होता है, आप सही मानते हैं गलत मानते हैं?
किसको?
इवोल्यूशन थ्योरी जो जैव विकास का सिद्धांत दिया है डार्विन ने, तो आप इसको सही मानते हैं गलत मानते हैं?
हाँ, ये क्या होता है जरा बताना।
अरे भाई आप जानते नहीं, आप आप तो पढ़े लिखे होंगे ना।
अरे इसमें का का होता है बताओ ना, इवोल्यूशन में होता का का ही बताओ यार।
जैसे मान लीजिए जो मानव का विकास हुआ है वो प्रकृति के माध्यम से बहुत।
कौन मानव, कौन मानव, कौन मानव का विकास हुआ है?
अरे मानव मानव विकास, मानव विकास।
अरे कौन मानव विकास भैया?
जो आप जो आप हैं, हम हैं, वही वही तो मानव है।
अच्छा तुम मानव हो।
मानव आप समझ नहीं पा रहे हैं।
तो हम पढ़े रहते तो समझते, हम पढ़े ही नहीं है, तुम पढ़ाओ हमको यार। चलो आज हम तुमसे एवोल्यूशन पढ़ेंगे, पढ़ाओ।
अच्छा अच्छा आपको जो मानव का विकास हुआ है वो धीरे धीरे हुआ है ना।
मानव का विकास धीरे धीरे हुआ, कितना धीरे धीरे हुआ है?
ये लगभग कम से कम दो बस्तियां उत्पन्न हुई है, मतलब बसना शुरू की है ये दस हजार साल पहले हुआ है।
का का हुआ है, का हुआ है?
जो मानव बस्तियां बनना शुरू हुई हैं दस हजार साल पहले हुआ है ये सब। और जो मानव का जो मानव है वो लगभग करोड़ साल से हुए हैं।
मतलब हम ना बूझे, मतलब मानव जो है वो करोड़ साल पहले हुए और बस्तियां जो है वो दस हजार साल बाद बननी शुरू हुई।
नहीं, दस हजार साल पहले, मतलब कि आज से दस हजार साल पहले बनना शुरू।
का बनना शुरू हुआ आज से दस हजार साल पहले?
जैसे कि हम हम लोग का विकास हुआ, हम लोग गांव में बसना शुरू किए, इसके बाद धीरे धीरे हमारे अंदर भाषा का।
कहाँ बसना शुरू किए, कहाँ बसना शुरू किए, कहाँ?
अरे गांव में और क्या, गांव में।
गांव में बसने लगे। आज तो आज से दस हजार साल पहले तुम्हारा गांव किधर था?
हाँ गांव में। अरे भाई जो आप कुछ बता रहे हैं आप थोड़ा सुनिए उसको ना, आप फालतू कुछ बता दे रहे हो।
अरे गजब आदमी हो भी, तुम ही कहे कि दस हजार साल पहले हम गांव में बसना शुरू किए तो हम तुमसे पूछ रहे हैं दस हजार साल पहले तुम्हारे गांव किधर था बताओ।
हमारा गांव पूरब था।
तुम्हारा गांव पूरब था।
हाँ।
ससुरी पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण ये तो दिशा तुमको बहुत बाद में मिला। दस हजार साल पहले कौन जानता था कि कौन पूरब है, कौन पश्चिम है, कौन उत्तर है, कौन दक्षिण है?
पहले पहले जो मानव का विकास हुआ है वो अफ्रीका का, अफ्रीका महाद्वीप में हुआ है। महाद्वीप से वहां से होते हुए पूरे एशिया महाद्वीप, इसके बाद पूरे महाद्वीप में फैल गए।
अच्छा तो तुम विदेशी हो। पक बुड़बक पहले कहना चाहिए था ना तुम विदेशी हो। हम बहुत पहले से कह रहे हैं कि तुम लोग विदेशी हो, मगर कोई मान नहीं रहा था। अब तुम अपने मुंह से खुद ही स्वीकार कर लिए कि तुम विदेशी हो। बताओ अफ्रीका से आए हुए हो यार, बहुत गलत बात है यार। तू अपने देश काहे नहीं जाते हो, हमारे यहाँ क्या कर रहे हो?
अच्छा आप ये बताइए। अरे क्यों अपने देश जाएगा, ये हमारा ही देश है।
अरे गजब चुट्टाई है भैया, तुम अफ्रीका से आए हो तो अफ्रीका जाओ, यहाँ क्या करने आए हो? तेल लेने आए हो क्या यहाँ पे?
अरे अ, कुछ मानव जाति अफ्रीका में विकास हुआ है, कुछ का एशिया में भी हुआ है, ऐसा बात नहीं है यहाँ। यहाँ
तुम्हारा किधर हुआ है तुम अपना बताओ ना, तुम अफ्रीका वाले हो कि एशिया वाले हो, किधर वाले हो तुम अपना बताओ।
यार लोग हंस हंस के पागल हो जाएं कि इसे पता भी नहीं लग रहा कि इसकी कैसे प्यार से बजाई जा रही है।
एशिया।
एशिया में एशिया।
तुम एशिया में हो तो एशिया में किन्ने से हो? किन्ने से?
अच्छा ये बताओ अ, हम क्वेश्चन कर रहे हैं आपसे वही केवल आप उत्तर दीजिए, ठीक है?
बाग बुड़बक हमसे क्वेश्चन काहे कर रहे हो?
आपसे क्वेश्चन
जब हम तुम्हारा सब्जेक्ट भी नहीं जानते तो हमसे काहे क्वेश्चन कर रहे हो? हमको बताओ, तुम इवोल्यूशन बता रहे थे ना, इवोल्यूशन बताओ हमको। हाँ तो तुम अफ्रीका वाले हो तो फिर तुम एशिया में किधर से हो?
एशिया में पूर्वी पूर्वी इलाका।
पूर्वी एशिया। तो कौन देश था तुम्हारा?
अरे भाई यही चाइना साइना जो चाइना है, भारत है, इसके बाद पाकिस्तान है, सब चाइ पूर्वी में
अच्छा तो तुम चाइनीज हो। अरे यार गजब आदमी हो यार, कभी अफ्रीकन मतलब हाइब्रिड टाइप के लग रहे हो, मतलब मतलब कभी अफ्रीका तो कभी चाइना तो कभी कुछ, मतलब भाई कोनो एक टाइप का आदमी नहीं होगा।
भाई सुनिए हम लोग हाँ, हम लोग मुँह से पैदा नहीं हुए, ठीक है? मुँह से, जो मुँह से पैदा होता है उसको लगता है सब।
मुँह से तुम किधर से पैदा हुआ है?
हाँ, बहुत से लोग मुँह से पैदा हुए।
मतलब मुँह से तो छोड़ दो, मुँह से नहीं हुए या कहीं से, तुम हमको समझाओ। तुम कभी बोलता है कि तुम अफ्रीका वाला है, कभी बोलता है तुम चाइना वाला है, लेकिन तुम ये नहीं बोलता है कि तुम भारत वाला है।
हमको
मतलब तुम टोटली मिला के दोनों ही परमाणु से तुम विदेशी है, मतलब तुम विदेशी है, तुम विदेशी है ना भैया?
हमको लग रहा है कि आप जो है थोड़ा सा पहले। हमको ये लग रहा है अरे भाई बोलने दीजिए ना।
हम्म बोलो यार, बोलने दीजिए।
अरे बोलने दीजिए, जान रहे हैं आप लोग चैनल है। हम ये कह रहे हैं कि आप मानते हैं कि नहीं मानते हैं? जो जैव विकास का सिद्धांत दिया है डार्विन द्वारा, आप उसको मानते हैं? हाँ या नहीं? एक शब्द में बोलिए।
अरे गजब मनई हो यार, हम तुमसे एक के बतिया पचास बार कहें का कुल तो हम नामे नहीं सुने आज तक, हम पहली बार तो तुमसे नाम सुन रहे हैं।
अच्छा ये बताइए कि जो शब्द आप लिखे हैं, क्यों लिखे हैं आप? क्यों लिखे हैं?
हमरा मन किया लिख लिए। अब तुम्हारा नाम ऋषि, तुम ऋषिकांत यादव लिखे हो तो तुम ऋषिकांत काहे लिखे हो?
जो आपका मन का
तुम्हारा मन किया लिख लिए, वैसा हमको मन किया लिख लिए।
आपने तो चैनल चला रहा है, बताइए आप क्यों लिखे हैं? sanatan शब्द चैनल चला चैनल चला रहे हैं आप ना?
क्या चला रहे हैं? तो हमको चैनल चलाने का मन किया चला लिए, तुमको भी मन करे तुम भी चला लो, कौन रोक थोड़े रहा है, फ्री में चैनल बनता है।
हाँ। अरे भाई आप अरे आप चलाइए, आपको हम कुछ नहीं कर रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि जो sanatan शब्द लिखे हैं क्या है आप?
हमारा मन किया था लिख लिया।
ये शब्द कहाँ
हमको पहले तुम ही बताओ, हमको पहले तुम ही बताओ, तुम ही बताओ कि तुम अफ्रीका वाले हो कि चाइना वाले हो कि दोनों का मिक्स हो, हाइब्रिड वाले?
शब्द कहाँ का है? अरे आपका मिश्र मिश्रित होगा, हमारा नहीं, ठीक है?
अबे गजब बुड़बक आदमी हो, तुम ही बोले हो कि तुम्हारा जन्म पहले अफ्रीका में हुआ, फिर अफ्रीका के बाद तुम पूर्वी एशिया में घुस गए, तो तुम किधर के थे ये बताओ ना।
हम क्या बता रहे हैं आप सुनते नहीं हमको लगा आप सुनने लायक है ही नहीं। हम ये कह रहे हैं पर अफ्रीका में भी मानव विकास हुआ है, इसके बाद एशिया के पूर्वी भाग में भी हुआ है। हम ये कह रहे हैं, ठीक है?
अरे तो अफ्रीका में मानव विकास हुआ और एशिया के पूर्वी भाग में मानव विकास हुआ, तो तुम फिर भी तो विदेशी रहे ना।
पहले आप सुनिए कि हाँ अरे यार पूर्वी भाग कहाँ है? और, और तो अपने भारत में भी आता है ना।
तो तुम तो सर चाइना में पैदा हुए तो तुम हमारे यहाँ क्या करने आए थे?
हमको लगता है ज्यादा कभी नहीं पढ़ा।
तुम ही तो बोले चाइना, तो तुम चाइना से हमारे यहाँ क्या करने आए हो?
हमको हमको लग रहा है कि आप ज्योग्राफी कभी नहीं पढ़ा, आप केवल वही पढ़ते हैं कि वही चूतिया पढ़ते हैं केवल वही धर्म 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 केवल धर्म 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 धर्म
अरे गजब मनई हो यार, मतलब हम तुमसे सौ बार कह चुके हैं, कुल तो नामे हम पहली बार सुन रहे हैं, ज्योग्राफी और तुम्हारा एवोल्यूशन, ये सब तो पहले बार नामे सुने रहे हैं हम।
धर्म सब चूतिया बना रहे हैं सभी को, सब आप किसी बात को सुनना नहीं चाहते हैं, ठीक है?
अरे यार तब से तो तुम्हारा ही सुन रहे हैं एवोल्यूशन, तब से तुम्हारा ही तो सुन रहे हैं एवोल्यूशन।
आप
तुम कभी हमको अफ्रीका घुमा रिया है, कभी तुम हमको चाइना घुमा रिया है, लेकिन ये नहीं बता रही है कि तुम हाई कौन।
अगर आप तार्किक आदमी होते ना, अगर अगर आप तार्किक आदमी होते तो आप सुनते कि हाँ आप क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं। तो अपना बताइए, हम अपना बताइए।
अरे तो हम सुन रहे हैं, तुम बताओ।
हम तो सुन रहे हैं, बताओ ना।
हम बता तो रहे हैं अफ्रीका से कुछ उधर भी मानव का विकास हुआ, इसके बाद यहाँ भी बस्तियाँ बनना शुरू हो गई पूर्वी अपने एशिया में। वही बता रहे हैं आपको, आप सुन ही नहीं रहे हमारी बात।
तो तो अफ्रीका में मानव का विकास हुआ, फिर तुम्हारा पूर्वी एशिया में मानव का विकास हुआ।
हाँ, जहाँ पे पर्यावरण के अनुकूल जहाँ पर्यावरण अनुकूल होता है आपको वही बता रहे हैं कि जो मानव का विकास हुआ है वो धीरे धीरे हुआ।
तो ये बतिया तो हम सुन लिए ना तुम्हारा, ये बात तो तुम्हारा हम सुन लिए, उसके बाद क्या हुआ?
ईश्वर ने कोई विकास नहीं किया है धरती का। अगर ईश्वर है तो बताइए कि जो वहाँ पर बृहस्पति का है और चंद्रमा उपग्रह पे भी जीवन बनाइए तो हम मान लीजिए यहाँ कोई ईश्वर है। आप बताओ नहीं वहाँ पर जीवन है, बताइए। हम इसलिए कहते हैं कि जो जहाँ पर जैसा पर्यावरण होता है उसी के हिसाब से उसका विकास होता है, ठीक है। आप जो ये दिन रात चला रहे हैं ना, ये है वो है, ये सब फर्जी चीज है, ये सब भारत को आप लोग बांट रहे हैं।
हैं?
भारत को आप लोग केवल बांट रहे हैं।
तुम्हारे अफ्रीका में यही सब पढ़ाते हैं क्या तुमको?
आप लोग केवल भारत को बांट रहे हैं ये बता के।
हम भारत को बांट रहे हैं।
अरे भाई हाँ, आप लोग भारत को बांट रहे हैं।
कैसे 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 बांट रहे हैं?
अरे आप ही कर तो रहे हैं दिन रात। अरे आप ये बताइए कि हम जो गरीब आदमी है वो कैसे अपना विकास करें? कोई आप कोर्स चलाइए अच्छे से जो आदमी विकास कर सके उससे। तो आप दिन रात केवल धर्म धर्म धर्म।
तुम गरीब हो। अरे रुको यार, तुम गरीब हो ये बताओ पहले, कितना गरीब हो?
अरे हाँ गरीब है, बताइए। बहुत।
बहुत।
हाँ बहुत ज्यादा।
कहाँ रहते हो?
उत्तर प्रदेश।
कौन जिला में?
अब जी को बताए हम।
तो हम तभी ना पता करेंगे तुम गरीब हो कि नहीं हो। गरीब हो तो तुमको सरकार से कुछ अनुदान दिलवाने की कोशिश करेंगे भैया। बहुत सारी सरकारी योजना चल रही है, तुमको सरकार की योजना के अंतर्गत राशन दिलवा देंगे, तुमको मकान दिलवाने की कोशिश करेंगे।
राशन तो भाई राशन कुत्ते को दिया जाता है पाँच किलो, हमें जो कुत्ता होता है उसको दिया जाता है।
अरे इतने, अब देखो मतलब जितने, अब मतलब जितने लोग राशन ले रहे हैं तुमने उनको गाली दे दी मतलब।
उनको नहीं गाली दे रहे हैं, जो कुत्ते होते हैं वो राशन देते हैं।
यानी कि तुम गरीबी का मजाक बना रहे हो, मतलब तुम गरीबी का मजाक बना रहे हो, इतने गरीब इंसान हो कि तुम गरीबी का मजाक बना दिए।
भाई गरीब मजाक नहीं बना रहे, बता रहे हैं कि जो पाँच किलो राशन होता है वो कुत्ता खाता है।
सरकार जब हम चुनते हैं, सुनो, जब हम सरकार चुनते हैं, जब हम सर, सुनो पहले इधर, सुनो पहले इधर, ज़्यादा नेतैती मत बतियाओ इधर, आ गए तू अपने पॉलिटिक्स में।
सरकार के आप केवल राशन ही खाएँगे, आप उसके साथ तेल, इसके बाद सब्जी हो गई, सब नहीं लेते हैं।
कहा है जो जिन लोगों को राशन मिलता है तो वो लोग खाली वो वो लोग खाली आटा और चावल खा के रहते हैं, वो वो लोग अपने तेल सब्जी चावल का प्रबंध नहीं करते।
आप भारत देश को आप ऐसा बनाइए कि जिससे सभी लोग खुद खा सके। अस्सी करोड़ लोगों को क्या देने की जरूरत बताइए, इतना गरीबी भारत में है। आप ये काम करिए कि जिस जो लोग गरीब हैं वो उनकी आर्थिक स्थिति सही हो जाए।
तो हम ही गरीब बना दिए हैं, नहीं हम ही गरीब बना दिए हैं, नहीं हम गरीब बना दिए हैं, सुनो हम गरीब बना दिए हैं, हमको बता ना भाई, हम गरीब बना दिए हैं,
अरे आपको हम नहीं कहें गरीब बना दिए हैं। ये ब्राह्मण ने बना दिया।
तब कहाँ यहाँ पे आके रो रहा है भैया?
ब्राह्मणवादी जातिवादी हैं।
ब्राह्मण ने गरीब बना दिया है, नहीं ब्राह्मण ने गरीब बना दिया है,
जातिवादी जातिवाद फैला के।
तो तुम खुद ही जातिवादी हो यार, तुम तो खुद ही जातिवादी हो।
जातिवादी हम लोग नहीं, तुम लोग दिन रात जातिवादी भारत भारत के धर्म के बात
अरे तुम खुद जातिवादी हो यार। अभी हम बोलेंगे तो तुमको, अब देखो हमारा मुंह ना खुलवाओ, अभी हम बोलेंगे तो तुम्हारी नीचे से ऊपर तक पूरी सुलग जाएगी, क्योंकि हम पॉलिटिकल बात नहीं करते हैं, हम अपने चैनल पर पॉलिटिकल बात करते नहीं हैं।
हाँ बोलिए कोई। हम भी पॉलिटिक्स बात नहीं,
देखो हम अपने चैनल पर पॉलिटिकल बात नहीं करते, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है कि तुम्हारी हकीकत किसी को मालूम नहीं है। तुमने अभी गरीबों का मजाक बनाया, तुमने अभी गरीबों का मजाक बनाया, तुमने गरीबों की तुलना जानवर से कर दी, तुमको शर्म आनी चाहिए।
पॉलिटिक्स बात हम नहीं करते, ठीक है। क्यों म्यूट कर रहे हो?
अब बीच में बोल रहा है तो म्यूट करना पड़ रहा है, बीच में मत बोल भाई, सुन थोड़ा सा, थोड़ा सुन ले भैया।
अरे तुम कर रहे हो, मैं नहीं कर। हाँ बोलिए।
हाँ तुमने अभी गरीबों के तुल
नहीं गलत मत बोलिए ना सर। बीच में गलत मत बोलिए ना, गलत क्यों बोल रहा मैं गरीब का मज़ाक नहीं मैं गरीब को मैं बात कर रहा हूँ।
भाई आपने गलत शब्द इस्तेमाल किया था गरीबों के लिए, वही मैं रिपीट कर रहा हूँ। क्यों गरीबों के लिए गलत शब्द इस्तेमाल किया आपने?
मैं नहीं कर रहा हूँ भाई, आप कर रहे हैं।
आपने किया है भाई, सबने सुना है, सबने सुना है ऋषिकांत, सबने सुना है।
कोई नहीं कर रहा है। मैं मैं गरीब मैं गरीब उनको 50 किलो राशन
तुम्हारे बगल में वकील साहब बैठे हैं, खुद सुने हैं। वकील साहब आपने सुना है ना, इसने क्या बोला?
अरे चाहे जो सुने 50 किलो राशन मिलना चाहिए, मैं ये कह रहा हूँ।
अरे भाई इसका विकास नहीं हुआ था अफ्रीका में तो इसलिए ये यहाँ पे आ गया, नहीं हो पाया वहाँ पे।
50 किलो राशन मिलना चाहिए, मैं ये कह रहा हूँ। तुम्हारा विकास नहीं हुआ, तुम्हारा विकास सही से नहीं हुआ है, तुम्हारा, मेरा नहीं, मेरा विकास एकदम पूर्ण स्थित है।
तुम्हारा विकास हुआ है ना, अफ्रीका से सीधे यहाँ आके टपक गए हो, कम विकास हुआ है तुम्हारा।
अरे तो तुम आए हो, मैं नहीं किया। मैं ये बता रहा हूँ कि म- मतलब मानव सभ्यता ऐसे ऐसे विकसित होगी, आप बता रहे हैं कि वहाँ पक गए।
अरे तो तुम अफ्रीका से आए हो ना, तुम अफ्रीका से आके सीधे यहीं टपके हो ना, भारत के मूल निवासी तो हो नहीं तुम, इसीलिए भारत के गरीबों का तुम मजाक बना रहे हो।
तुम्हारे धर्म में भटकते लोग
तुम भारत के मूल निवासी होते तो भारत के गरीबों के साथ तुम्हारी हमदर्दी होती, लेकिन तुम भारत के हो नहीं, तुम भारतीय हो नहीं, तुम तो विदेशी हो, इसीलिए तुम्हारी भारत के गरीबों के साथ हमदर्दी नहीं, इसलिए उनको गाली दे रहे हो, इसलिए तुम उनको गाली दे रहे हो।
भारत के हम मूल निवासी हैं, मूल निवासी है बल, बल्कि ब्राह्मण बल, बल्कि जो ब्राह्मण भारत के मूल निवासी नहीं है। हाँ जो आर्य है वो नहीं है। आ,
अरे तुम विदेशी है भाई, तूने खुद माना कि तू अफ्रीका से आया हुआ है।
आप ये जो आप बात कर रहे हैं ना, आप सुनना नहीं चाहते किसी के।
जब तुम मान लिए कि तुम अफ्रीकी मूल निवासी हो तो यहाँ क्या करने आए हो, घुइयाँ छीलने आए हो यहाँ पे?
अरे मैं नहीं बोल रहा। ये बताइए कि जो जो आरक्षण मिलता है, जो एस सी एस टी और ओबीसी को आरक्षण मिल रहा है वो सही गलत है बताओ?
क्या चीज़?
जो आरक्षण मिल रहा है नौकरियों में ओबीसी को वाले के और एस सी एस टी को, वो भी गलत सही है? इसका मतलब आप आरक्षण का विरोध करते हैं।
हम कब तुम्हारे आरक्षण का चाहे किसी के आरक्षण का विरोध कर रहे हैं यार, पागल आदमी हो क्या? हमारा कोई स्ट्रीम देखे हो आरक्षण के ऊपर?
नहीं जो आपकी
नहीं, तुम तुम चौधरी बन रहे हो, मेरा कोई स्ट्रीम देखे हो कि मैं किसी के रिजर्वेशन का पक्ष ले रहा हूँ या रिजर्वेशन का विरोध कर रहा हूँ?
जो आपकी मानसिकता है।
कभी देखा है?
नहीं मुझे लग रहा है जैसी आपकी मानसिकता लग रही है मुझे।
नहीं, तुमको लगने से क्या होता है? लगने को तो हम किसी के जीजा भी लग सकते हैं, लेकिन है थोड़ी ना। तो भाई लग, लगने के लिए हम रिस्पॉन्सिबल नहीं है।
जैसी आप जैसी आप शब्द उपयोग करते हैं, आपको हम कुछ नहीं आप शब्द का उपयोग नहीं करें।
लगने का बिल, देखो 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 भाई, लगने की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी बिल्कुल नहीं है। सुनो मेरी बात सुनो, लगने की रिस्पॉन्सिबिलिटी बिल्कुल नहीं ले सकता मैं।
आप शब्द का उपयोग ना करें और आपको कुछ नहीं कर रहा हूँ।
अबे चुप रहे भैया, थोड़ा सुन लेने तो तेरे को परमानेंटली म्यूट कर दूँगा मैं।
आप
पहली बात, लगने की जिम्मेदारी मेरी नहीं है भाई। लगने को भाई तुमको कुछ भी लग सकता है, अब तुम्हारे लगने की लाइबिलिटी थोड़े लेके बैठा हूँ। तुम लगता है कि सीधे अफ्रीका के जंगलों से निकल के सीधा यहीं आए हो हमारी स्ट्रीम में, इसीलिए शायद तुमको पता नहीं है कि ये चैनल किस टॉपिक पर काम कर रहा है, ये चैनल किस विषय पर बात करता है।
सही कह रहे हो। हाँ सर,
तुम अपना एक वैकल्पिक दिमाग बना के आ गए और उस वैकल्पिक दिमाग के आधार पर तुम यहाँ पर आकर के बात करने लगे।
ये बताइए कि भारत को भारत को किसने बांटा, भारत को किसने बांटा जाती है बताइए? बल्कि ब्राह्मणों ने बांटा है।
तुमने बांटा है, हम लोग कहाँ से बांटेंगे, तुम बांटे हो।
जो आप प्रॉपर हम बांटे हैं, प्रूफ दीजिए।
और नहीं तो क्या। तुम्हारे गाँव में अगर दम है ना, तुम्हारे गाँव में अगर दम है और जातिवाद अगर इतना ही बुरा है तो ये यादव लिख के क्यों आए हो? हटाओ इसको।
मैं बता दूँगा, मुझे दिक्कत नहीं है। मैं ये जानकारी।
मैं तो अभी हटा दूँगा, अब मैं कह रहा हूँ तो तुम हटा दोगे। तुमको जीजा भी तुमको तुम्हारी जाति में ढूंढना है, तुमको जो है आ, क्या नाम है, नेता भी अपनी जाति का ढूंढना है, तुमको संगठन भी अपनी जाति का चाहिए, और जातिवाद के लिए गाली तुम दूसरों को दोगे, ये तो नहीं चलेगा भाई साहब।
अरे नहीं नहीं मेरी जाति नहीं है। मैं मैं ये सब नहीं, दूसरे फालतू बात मत बोलिए, ठीक है? मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं जातिवाद कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि
नहीं, मैं गलत कहाँ बोल रहा हूँ? मैं गलत, अच्छा एक बात बताओ, तुम्हारे जीजा जी किस जाति के हैं?
मैं जितना मैं जितना ज़्यादा सम्मान करता हूँ उतना एससी भी सम्मान करता हूँ, एससी भी सम्मान करता हूँ, मुस्लिम भी सब सम्मान करता हूँ।
नहीं, हमको तुम्हारे जीजा जी किस जाति के हैं? मैं तुमसे जो पूछ रहा हूँ वो बताओ, तुम्हारे जीजा जी किस जाति के हैं बताओ।
अरे जीजा हमारे तब हो जीजा हमारा है ही नहीं बोले ना।
तुमसे क्या पूछ रहा हूं मैं, तुम्हारे जीजा जी किस जाति के हैं?
जीजा नहीं भाई हमारे बता रहे हैं आपको।
अबे जीजा भाई होता है पागल कहीं का।
चलो पापा बता दो।
जीजा हमारे हैं ही नहीं।
मैं पूछ रहा हूं तुमसे कि तुम्हारे जीजा जी किस जाति के हैं भैया, ये बताओ ना। अच्छा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ।
जीजा हमारे हैं ही नहीं बता रहे हैं हम।
अरे तेरे खानदान में कोई जीजा नहीं है तुम्हारा? तुम्हारी कोई बहन नहीं पैदा हुई आज तक?
तो आपके आपसे आपको क्या मतलब है इससे?
अरे मतलब है तभी तो पता चलेगा कि जातिवाद कौन कर रहा है।
जातिवादी हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है?
भाई तुम अगर जातिवाद के खिलाफ हो, तुम अगर जातिवाद के खिलाफ हो, तुमको अगर जातियां पसंद नहीं है तो तुम किसी भी समाज के लड़का या लड़की से शादी ब्याह करो, कौन मना कर रहा है?
हम लोग सभी जाति सम्मान करते हैं। सभी जाति सम्मान करते हैं। हमारे यहाँ बढ़िया प्रोग्राम है। हमारे यहाँ होता है हम लोग के यहाँ, हाँ।
तो करो ना, कौन मना कर रहा है? तो वही तो पूछ रहा हूँ, बताओ तुम्हारे कौन से जीजा kushwaha हैं?
हमारे यहाँ
अच्छा तुम्हारे कौन से जीजा जो है एस सी एस टी में है बताओ।
हमारे यहाँ बहुत लोग हैं, हमारे गांव में है, हमारे वो बताएंगे
तो बता ना, एक का नाम बता देना, चल बता ना तुम्हारे कौन से जीजा जी एस सी का एस सी है या एस टी है बताओ।
जैसे हम आपको बताएं, आपको बताने से क्या आप जान जाएंगे? बता तो रहे हैं।
अब तो बता ना भैया, तभी तो हम जानेंगे ना कि, कि भाई हाँ तुम जातिवाद नहीं मानते हो, तुमने जातीय बंधन तोड़ दिया है।
अरे बता तो रहे हैं, अरे हमारे गाँव में हम जाति नहीं मानते।
तो नहीं मानते हो तो बताओ तुम्हारे कितने जीजा एस सी एस टी समाज से हैं बताओ।
अखिलेश काम ठीक करेंगे तो उसको वोट देंगे, नहीं तो नहीं। मेरे लिए किसी कोई नेता नहीं है हमारे। अगर अखिलेश ठीक काम करे उनको देंगे, उ, उनको वोट देंगे हम।
अरे भैया हमको अखिलेश जी का नाम यहाँ पे क्यों लेना देना, तुमको अखिलेश जी से क्या लेना देना, तुम अपना बात करो ना। तो जब आप जाति नहीं मानते हो तो पहली बात तो आपको यादव नहीं लिखना चाहिए था।
हम इसलिए लिखता है कि लोग जान तो जाए मैं किस caste का हूँ।
क्या जान जाए लोग, लोगों को जनाने से तुमको क्या लेना देना है?
जब भारत
मतलब तुम जातिवाद मानते भी नहीं हो फिर भी तुम अपनी जाति जनाने के लिए आ गए, गजब भाई हो।
अरे भारत में अरे मुझे बत- बताना पड़ेगा ना भारत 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 में बात किसका है?
और देखिए ये भाई साहब जाति नहीं मानते लेकिन जाति जनाने के लिए यहाँ पे आ गए हैं।
तुम्हारे लोग के अंदर जातिवादी बैठा है, ये बात है ना।
वो तो तुम्हारे अंदर बैठा है तभी तो तुम अपनी जाति त्याग नहीं पाए। तुम कह रहे हो कि हम जातिवाद मानते भी नहीं हैं और जाति ढो भी रहे हैं।
मैं जातियों को बहुत मैं जातियों को बहुत समय पहले ही छोड़
तो छोड़ दिया तो ये लिखा क्यों है? अगर छोड़ दिया तो लिखा क्यों है?
मैं जातियों को छोड़ दूंगा, मन से छोड़ दिया हूँ ना, लिखने से क्या होता है?
अरे तुम <laughs> गजब भैया, मन से छोड़ दिया हूँ लेकिन पिछवाड़े पर लाद के घूम रहा हूँ, गजब, बहुत बढ़िया, गुड। <laughs> इसको लॉलीपॉप दे रहा है।
नहीं नहीं एक बार नहीं, यहाँ पर लिखना पड़ेगा।
नहीं <laughs>
तुम लोग जातिवादी हो तो यहाँ पर लिखना पड़ता है ना मुझे।
अरे भैया हम जातिवादी हैं ही नहीं, हमने लिखा ही नहीं है तो हम कहाँ जातिवाद लिखेंगे भैया?
जहाँ पर जातिवादी लोग जहाँ पे जातिवादी लोग रहते हैं वहाँ जाति बताना पड़ता है, नहीं तो वो समझेंगे कि ये किस caste का है। हम बता दे रहे हैं पहले ही हम इस caste के हैं।
नहीं समझने से क्या है, तुम फर्जी हो, तुम यादव हो भी नहीं, ये तो हमको पहले से पता चल गया था, नहीं हो।
मैं मैं यादव नहीं तो आप भी तुम भी फर्जी हो तब इसका मतलब।
मैं तुमसे एक प्रश्न पूछ लूं, गोत्र क्या है तुम्हारा?
हाँ बोलिए। यादव तो हैं और क्या।
अरे गोत्र बताना भैया, हमारे यादव भाइयों में भी गोत्र होता है, कौन सा गोत्र है तुम्हारा?
अरे गोत्र यादव, मैं जा, मैं मैं जातियों को नहीं मानता हूँ, यादव हूँ।
अरे मैं जाति पूछी नहीं, मैं तो गोत्र पूछ रहा हूँ, बता ना भाई, मैं गोत्र पूछ रहा हूँ, गोत्र का जाति से कोई लेना देना नहीं है, तो गोत्र बता भाई।
ऐसे गोत्र क्या होता है? गोत्र क्या होता है बताइए आप ही।
अब बता कौन सा यादव है तू जो गोत्र तक नहीं जानता? इसलिए मैंने कहा कि भाई तू नकली यादव है।
अरे आप नकली यादव नहीं, असली
अरे नकली यादव है भाई तू, हो गया तेरा, हो गया, सबको पता चल गया। ये यादव भाइयों को बदनाम करने के लिए तुम यादव टाइटल लिख लेने से यादव नहीं हो जाओगे, और ये फर्जी नाम लिख करके और यादव भाइयों को बदनाम करना बंद कर दे, झूठा कहीं का।
यादव हूँ, आप बदल रहे हैं, ठीक है? राजनीति करेंगे। राज
अब पहली फुर्सत में भाग जा अफ्रीकी मूल निवासी, पहली फुर्सत में भाग जा।
यादव।